आज हम आपको दिखाते हैं बिग बी का कार्स के लिए पाशन एक तजन कार्स तो उनके पास पहले से ही थी और SUV कार की लॉंच पर जब बिग बी पहुँचे तो उन्हें ये कार इसनी पसंद आई कि उन्होंने जट से दो SUV बुक कर ली टेक अलग बिग बी को मेहंगी कारो कास कितना शौक है ये तो बिग बी के इस अंदास से समझी गए होंगे क्योंकि इस नई SUV के लॉंच पर बिग बी ने इस गाड़ी पर जिस तरह से हाथ रखा है उससे देखकर लग रहा है कि जैसे उन्होंने ये गाड़ी नई नई खरीदी हो बिग बी तो दस लाख की इस गाड़ी को आम आदमी की कार बताना भी नहीं भूले इसका दाम जो था वो बहुत आकर्शिक है और मुझे लगता है कि आम आदमी के लिए आम आदमी तो नहीं कहना चाहिए सब आदमी कास होते है लेकिन एक affordable price sports utility vehicle को 10 सबा 10 लाख में प्राफ्ट कर लेना ये अपने आप में एक आच्चर जनपात है और इसलिए मचे यह आप शित क्या है लेकिन बिगबी को कौन बताएगी इस कार को तो उनके show KBC के वही contestants ले सकते हैं जिसने hot seat पर वैट कर एक करोर जीते हैं वेल छोड़िये बिगबी की बात को लेकिन एक बात समझ नहीं आए कि जब इस वाक्त उनके पास एक दर्जन के आसपास कार्ड है तो उन्हें दो-दो SUVs बुक करने की क्या जरूरत पड़ गई हम आपको बता दे कि इस वाक्त बिगबी की पारकिंग में रॉल्स रॉयस फांटम, बेंटली कॉंटिनेंटल जी टी, पोर्श केमान एस रेंज रोवर, लेक्सस लेक्स 470, मर्सिडीज, E240, बीम, डव्यू 7 सीडीज और फोर्ट मॉंजियो जैसी मेहंगी कार्ड खड़ी और जाते-जाते बिगबी अनना हजार एक को सपोर्ट करना नहीं जूले। करप्शन कोई भी देश में नहीं चाहता है, और यदि कोई इंसान उसके वकालत करता है कि करप्शन नहीं होना चाहिए, तो इसको छूट है अज़िकार है उसको करने कार्ण। वेल जो भी हो, end of the day, बिगबी के कास के लिए पाशन देखकर ये तो साफ हो गया है कि भले ही लोग उन्हें बुढधा कहते हो, लेकिन ये चमचमाती कार्ण में उनका दिल बसता है।